स्टूडेंट्स अब हम केस स्टडी थ्री की बात करेंगे। आपको गिवन है Krishika and aluminium I M M Ahmedabad initiated her startup Krishika limited in 2018 उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट करा है, कुछ स्टार्ट किया है। प्रॉफिट दे रखा है आफ्टर ऑल अप्रोप्रिएशन thirty one lakh twenty five thousand का। प्रॉफिट ये जो अराइव हुआ है इन सब बातों को, इन सब चीज़ों को देखने के बाद हुआ है, आफ्टर गिवन है, ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन गिवन है। क्वेश्चन पूछा है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आएगा। बेटा आपके पास आफ्टर ऑल अप्रोप्रिएशन प्रॉफिट दे रखा है thirty one lakh twenty five thousand का। आपको याद हो हम कुछ ट्रीटमेंट करते थे बिफोर पे आने के लिए, कैश फ्लो में हम ऐड कर देते थे transfer to general reserve eight lakh seventy five thousand और हम ऐड कर देते प्रोविजन फॉर टैक्स जितना भी आपने मेक मेड कर दिया, मेड पेड नहीं गिवन, तो ये सेम ही दे रखा है, तो सेम हम four lakh thirty seven thousand five hundred को ऐड कर देंगे। तो जब आप इसको ऐड करोगे तीनों के तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, forty four lakh thirty seven thousand five hundred, जो कि हमारा आंसर क्या है, डी वाला है। सेकंड पॉइंट में कह रहा है operating profit before working capital changes क्या आएगा। बिफोर वर्किंग कैपिटल चेंजेस में पहले पहले आपको net profit before tax given होता था, उसमें आप ऐड करते थे बेटा, कुछ लेस करते थे नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग आइटम। अब नॉन कैश और non operating item gain on sale of fixed asset, तो बेटा क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड। और आपके पास क्या दे रखा है, गुडविल रिटर्न ऑफ, ये क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे सेवन लाख एट्टी थाउजेंड। तो आप एडजस्टमेंट करेंगे इन दोनों की तो आपके पास thirty nine lakh sixty seven thousand five hundred आ जाएगा। तो ये आपका कौन सा है, सी पॉइंट है। Cash from operating activity before tax, tax देने से पहले क्या आएगा आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी का आंसर, कैश फ्लो। तो बच्चों आपको याद हो वर्किंग कैपिटल का ट्रीटमेंट होता था बिफोर टैक्स से पहले, तो वर्किंग कैपिटल के ट्रीटमेंट में क्या करते थे, ऐड करते थे हम decrease in current asset, increase in current liability, और लेस करते थे आप increase in current asset, decrease in current liability. तो आपके पास ट्रेड पेबल तो दिख रहे हैं थ्री फिफ्टी से फोर फिफ्टी हो गए, वन लाख के इंक्रीज कर दिए हमने, ऐड कर दिए। और आपको लेस करना है increase in current asset, current asset पूरे इंक्रीज हो रही है, प्रीपेड एक्सपेंसेस भी इंक्रीज हो रहे हैं, रिसीवेबल भी इंक्रीज हो रहे हैं और इन्वेंट्री भी इंक्रीज हो रही है। तो आपका जितने जितने से अमाउंट इंक्रीज हो रहा है आप वो सारा अमाउंट लिख देंगे। आप बताओ आपके पास टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तो प्रीपेड एक्सपेंसेस आप लिख दोगे, ठीक है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। और आपके पास क्या ऐड हो रहा है बताइए, ट्रेड रिसीवेबल थर्टी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है जी, थर्टी थाउजेंड आप ऐड कर देंगे ट्रेड रिसीवेबल को। और ये कितने से चेंज हो रहा है, इन्वेंट्री एट ट्वेंटी से टेन फिफ्टी हो गया, nine twenty, ten twenty, ten fifty, तो टू लाख थर्टी थाउजेंड का इन्वेंट्री चेंज हो जाएगा। तो जब आप ऐड और लेस करेंगे, आपको क्या करना है, इसमें ऐड कर देना है forty lakh sixty seven thousand five hundred में से आपको ये सारी चीज़ें क्या करनी है बच्चों, लेस करनी है। तो आप किस पे पहुंच जाएंगे, आप अपना बिफोर टैक्स पे पहुँच जाएँगे। तो ये आपके पास आ जाएगा thirty five lakh fifty seven thousand five hundred. तो ये आपका आंसर है कोई? यस, ए पॉइंट है। अब आपको फोर्थ पॉइंट में बताना है cash flow from operating activity will be, cash flow operating activity का क्या आएगा? ऑपरेटिंग एक्टिविटी का हमने यहाँ तक निकाल लिया, बस इसमें से टैक्स और माइनस कर दो, टैक्स पेड जितना है four lakh thirty seven thousand five hundred, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। <clears throat> आपका जो आंसर आएगा आपका इसमें कौन सा पॉइंट है बताओ, four lakh thirty seven thousand five hundred minus होंगे थर्टी सेवन, तो फाइव में से थ्री का two, thirty one lakh twenty thousand इसका आंसर आ जाएगा आपका फोर्थ का बी का। तो ये आपको पूरा सॉल्व करके बता दिया। ये आपका आ गया बच्चे बिफोर टैक्स पे आ गए हम यहाँ पर यहाँ तक, और उसके बाद ये हमने एडजस्टमेंट कर दी नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स की, फिर वर्किंग कैपिटल का ट्रीटमेंट कर दिया, ये आ गया, इसमें से आप टैक्स माइनस कर दोगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी। ये हमारी केस स्टडी थ्री थी बच्चों। थैंक यू बेटा।